गुड मॉर्निंग स्टूडेंट नाउ स्टार्ट अवर न्यू लेशन कर रहे थे जो बच्चों हम लोग प्रीवियस क्लास में वो था हमारा स्वाइल इंडिया हमने आपको बताया था कि six types of major soils होती है कौन-कौन सी एलुविल स्वाइल ब्लैक स्वाइल रेच स्वाइल लेटिराइट स्वाइल डेजर्ट एंड माउंटें स्वाइल इन सबके स्वाइल के बारे में अब बाइफिकेट करके पूरा पड़ते हैं कि एक्चुली य इलुविल स्वाइल इस वाइल इस वाइल इस वाइल इस वाइल कहा कहां कौन-कौन से स्वाइल में मिलती है पंजाब में उत्तरपरदेश में बिहार में वेस्ट बेंगौल में पश्मी बंगाल में उडिसा आसम और एंड पार्टस ओ राजिस्थान में मिलती है इस वाइ ये Northern Mountains के पास है ये soil इतनी fertile होती है इतनी उपजाओ होती है LOL soil कि इसमें हम क्या-क्या हुगाते हैं ग्याहू, चावल, शुगर केन, गन्ना, डाले, मिल्च, ओल सीट्स और जूट अर ग्रोन अन दिस soil तो बच्छों आप जानते हैं पंजाब का ग्याहू बहुत ही अच्छा माना जाता है एवन क्वालिटी होती है उसकी राइस, शुगर्स, ये सब बहुत अच्छे होते हैं इन स्चेट्स के, क्योंकि यहां की जो मिट्टी है, वो इतनी उपजाओ होती है कि ये सब जो हम लोग ले रहे हैं ले पल्सज ले रहे हैं, वीट्स ले रहे हैं ये उतनहीं मिट्टी के कारण उतनहीं उपजाओ हो जाते हैं तो देखिये, the soil is made of fine silt brought down by the rivers from the northern mountains Northern mountains So it is extremely fertile wheat, rice, sugarcane, pulses, milk, soil seeds and jute are grown on this state grown on this soil अब पढ़ते हैं black soil बचो हमने annual soil पढ़ी अब हम पढ़ेंगे black soil black soil के बारे में देखिए black soil is a found in state of महराष्टा ये कहां मिलती है हमको black soil महराष्ट में मिलती है और कहां होती है गुजराथ, मध्यपरदेश आंध्यपरदेश, तेलगाना इस soil का क्या होता है lava rocks होती है जो lava rocks होती है black in color वो कौन से रंग में होती है इनमें क्या होता है very high percentage of hums ये क्या clay के लिए it is rich in clay this soil is also known as the regular soil, अगर हम इसका दूसरा नाम दे इस soil को black soil ना कहें तो और कौन सी soil कह सकते regular soil, ये भी बहुत fertile होती है, growing ये सबसे अच्छी किस चीज़ की खेती के लिए होती है sugar cane, गन्ने के लिए, cotton के लिए और ground nuts के लिए सबसे अच्छी खेती इन सब तीनों चीज़ों की यहां पर होती है कौन सी soil में, black soil में इसका दूसरा नाम है, ragger soil तो ये कहां पाई जाती बच्चों महाराष्ट में, गुजरात में, मध्य परदेश में आंध्य परदेश इन तेलगाना एं तमिल नाडू इन सभी जगों में ये लावा रॉक्स होती है जो उनका color black होता है उनको contain very high percentage of humans इस इस इन कले, this soil is known this soil is also known as this soil is fertile and is good for going sugarcane, cotton and grounders next आती हमारे पास red soil जैसे कि नाम से जाना जाता है लाल मिटी ये कहां कहां पे होती है आपको पता है करनाटक में होती है तमिल नाडू में होती है आंध्य परदेश, राजिस्थान, असम, उडिसा पश्मी बंगाल, मध्य परदेश और महाराष्टर में अब आप कहेंगे मैं मापने बताया था कि ब्लेक स्वाइल भी महाराष्ट में होती है और मध्य परदेश में होती है दोनों बच्चों, महाराष्ट में ब्लेक स्वाइल भी है, रेच स्वाइल भी है ये भी बहुत iron इसमें होता है और ये क्या करती है red color है ये बहुत ज़्यादा उपजाओ नहीं होती है this soil is not very fertile बस इसमें क्या होता है suitable agriculture के लिए होती है में कौन-कौन सी soil में कौन-कौन सी crops grown करती है milts and ground nuts red soil is found in the state of Karnatica, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Rajasthan, Aasam, Urisa, West Bengal, Madhya Pradesh and Maharashtra it has a rich content of iron which gives it the red in color this soil is not very fertile fertilizers have to be added to this soil to make a suitable for agriculture some of the crops grown in this soil कौन-कौन सी है milts and ground nuts next आती है मारे पास laterite soil इसके बारे में देखिए laterite soil देखिए कैसी लग रही है आप देखिए picture में आपको समझ में आएगा laterite soil कहां पर पाई जाती है states of Karnatica, Urisa, Caroline, Aasam इसका भी color बच्चों ready होता है also ready in color में दिख रही है इसमें भी iron होता है क्योंकि red color में जाते ही iron होता ही है यह भी good नहीं है fertile के लिए agriculture के लिए is not good clay है, gravel है इस टी में इसमें क्या-क्या उगाया जाता है चाय, कैशी नट, काजू, तंबाकू, ground nuts, rubber and grown in this soil यह सब चीज़े इस soil में उगाई जाती है जो red soil है और laterite soil है कुछ कुछ same ही है एक तो color same है, दोनों में iron है, fertile नहीं है जादा बट इसको other soils के साथ मिलाकर इसको fertile किया जाता है और इसमें इन चीजों की तंबाकू की और कैशी नट की, ground nuts की, rubber की और टी की खेती की जाती है laterite soil is found in some parts of states of Karnatica, Urisa, Kerala and Aasam this soil is also red in color due to presence of iron oxides this soil is not very suitable for agriculture as it is made of clay and gravel tree cashew nuts, tambaku, ground nuts and rubber are ground in this soil तो बचों आज हमने different soils के बारे में पढ़ा next हम पढ़ेंगे desert soil, mountain soil और फिर erosion and the conversation यह सब हम अपने next video में पढ़ेंगे तो आज का हमारा assignment की तुनिए बचों आज हमें assignment में क्या करना है आपको two sim reality, red soil और letterate soil में क्या same है आपको यह बताना है मुझे next, second question, black soil किसकी state में होती है और eleval soil किसकी state में होती है आपको इसके answers देने हैं I repeat it again, eleval soil and black soil किस state में होती है question number one then question number two, red soil और letterate soil में क्या समानता होती है आपको इन दोनों ही प्रशनों के उत्तर मुझे देने है, send करने है students now goodbye bye